बीते दिनों ही खबरें सामने आई थी कि Vicky Kaushal स्टारर निर्देशक आदित्य धर की इस फिल्म में एक्टर की छुट्टी हो चुकी है। रिपोर्ट थी कि Vicky Kaushal की इस फिल्म में उनकी जगह पद्मावत स्टार Ranveer Singh ने धमाकेदार एंट्री मारी है। इन रिपोर्ट्स को लेकर एक फिल्मी इलाकों में भी काफी शोर रहा, मगर अब सामने आ रही लेटेस्ट रिपोर्ट की माने तो फिल्म स्टार Ranveer Singh नहीं बल्कि आदित्य धर की इस mega budget high V F x वाली फिल्म में साउथ स्टार की एंट्री होने वाली है। इन दिनों प्रोडक्शन हाउसेस के बीच भी साउथ फिल्म स्टार्स को अपनी फिल्मों में कास्ट करने की होड़ मची हुई है। ऐसा ही आदित्य धर की इस फिल्म को लेकर भी सुनने में आया है कि मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो जियो स्टूडियो के बैनर तले बन रही आदित्य धर की इस फिल्म में निर्माता साउथ के दो नामी स्टार्स को लेने का मन बना चुके हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक Ranveer Singh नहीं बल्कि Allu Arjun और Jr NTR को अप्रोच किया गया है। कहा जा रहा है कि इस फिल्म में इन दोनों सितारों में से किसी एक स्टार को मेन लीड के तौर पर कास्ट किया जाएगा। इसके बाद ही इस फिल्म को लेकर साउथ फिल्मी दुनिया में भी काफी खलबली मची हुई है। साउथ सिनेमा की लीडिंग स्टार अब बॉलीवुड फिल्मों में कब्जा कर चुके हैं और वो मेकर्स की पहली चॉइस बन चुके हैं। बॉलीवुड डायरेक्टर अब साउथ स्टार को अपनी फिल्मों में लेना चाहते हैं ताकि उनकी फिल्में हिट हो। कुछ वक्त पहले ही सुपरस्टार Allu Arjun के साथ निर्माता भूषण कुमार और संदीप रेड्डी वांगा ने अपनी अगली फिल्म का ऐलान किया था। इसके अलावा Jr NTR की भी यश राज फिल्म की action drama film War two के साथ बॉलीवुड में धुआंधार एंट्री होने वाली है। ऐसे में अगर इन दोनों सितारों ने इस प्रोजेक्ट को हरी झंडी दी तो एक और बॉलीवुड फिल्म में साउथ स्टार की लीड रहेगी। इतना ही नहीं, सुनने में आया है कि इस फिल्म में फीमेल लीड के लिए अदाकारा समांथा रुथ प्रभु के नाम पर विचार किया जा रहा है। तो क्या आप इस फिल्म को लेकर एक्साइटेड है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।